साथियों, आज मैं आत्म निरिक्षन के बावत कुछ बातें रखना चाहता हूँ आत्म ही एक ताकत बचती है जब सरकार की तरफ से उमीद खतम हो जाए नियाई पालिगा की तरफ से उमीदें खतम हो जाए प्रशासन और पुलिस की तरफ से उमीदें खतम हो जाए उस सुरत में इंसान के पास सिर्फ एक टाकत है आत्मा की यानि सच्चाई की टाकत और मैं चाहता हूँ कि हमारे देशवासी आप सारे के सारे सुनने वाले और उनके जान पेचान वाले अपनी जिम्मेवारी इस दोर में तै कर लें और उसे साथ से अमल करें मैं खास्तोर से तीन चार बातों का जिक्र करना चाहता हूँ एक तो अभी हाथरस की एक लड़की का बहुत जुल्म किया उसके उपर और उसका कटल कर दिया और उन तो नहीं मरी वो मरी तो पंदरे जिन बाद लेकिन हड़ी तोड़ दी चीफ काट ली बहुत दुरगदी के स साथ उसकी जिन्दीगे खतम हुई और ऐसे ही एक लड़की हमारे हाँ आसिफा थी जम्मू में आठ साल की लड़की उस पर भी बड़ा जुल्म हुआ था कई दिन उसके साथ जुर्ब्यों हर किया गया और को टतल कर दिया गया तो एक हो यह कि हमारे वोपर लड़कियों की रख्षा की लड़कियों के सम्मान की जिम्मेवारी है हम उसमें क्या कर रहे हैं एक शहली के रूप में एक इनसान के रूप में दूसरी बार तभी फैसल आया अधिया का कई फैसले आ चुके यह उद्धिया पर एक तो फैसला आया था पिछले साल नवंबर में किसा वहां पर बाबरी मस्चित की जगे मंदिर बना लिया जाए दूसरा फैसला भी आ गया कि जितने लोग उसने अंदूलन में शरीक थे उससको बरी कर दिया तो यह गंभीर सवाल है कि हमारी आखिर बनी काई के लिए के चैहरिया बनी काई के लिए CBI ओ पुरिस काई के लिए बनी ह तीसरी बात अधी किसान अंदोलन चल रहा है मुल्क में उसकी अंदेखी करते हुए सरकार ने तीन बिल कहते तो है किसानों के भले के वह बिल है लेकिन खेती को दरसल कॉर्पूरेट वर्ग के हाथ में देने के लिए किसानों पर मुसीवट डालने के लिए एक पहाड हम दोलन चला हमारे देश में लोगडाउं की वज़े से वो बंद हो गया या रूप गया लेकिन वो मुद्दा खतम नहीं हुआ है इन चार सवालों के कंटेक्स्ट में मैं आपके सामने आत्म निरिक्षण की बात करना चाहता हूं कि आप समझने पहला सवाल लड़तियों क ने सबसे पहले तो हम अपने परिवार में लड़कियों का समद करना सीखें बड़के लड़की का फरक करन बंद करें और अगर हमारे लड़का समाज में किसी लड़की के साथ हैं वह अी वर बिवार करता हूं तो हम इसको साबाशी colonial है तो यह से हमारी अहम जिम्मेवारी है हमारे परिवार के अलावा हमारे गाओं में भी अगर कुछ बच्चे कुए में बैठके ट्वेड़ों के नीचे बैठके फप्तियां करते हैं जलीव करते हैं लड़कियों को तो हम उसकी अंदेख ही ना करें अपने गाउं की लड़कियों की सम्मान और सुरक्षा की दिमेवारी हमारे हम सब की हैं अपने महले में हम इस बात पर अमल करें गुंडों से डरें नहीं हैं है और यही कि मैंने भंतियों देखा है कि जूकी बस्तिय यंप आफि साफ पताई लगता है कि लड़क connected की विवार नाकेबल लड़कियां बनकी उनके परिवार के तमाम सदस्ते गरीबी की वेरे से गुंडों की काती नाना हरकतों का शिकार बन जाते हैं लहाज़ा हमारा फर्ज है जो लोग जरस्टी भी बढ़े लिखे या खाते-पीते हैं वो लोग इस मामले में कदम आगे बढ़ाए और जिनके पास कुछ भी ही नहीं है पड़ाई लिखाई की ताकत नहीं दौलत की ताकत भी नहीं है वो खौसले से अपने परिवार की अपने राजबास के लोगों की इफाज़त करने की आत्मशक्ति पैदा करें तो आत्मिलिक्शन का इस कंटेक्ट्स मेरा कहना यह है दूसरा यह कि हम हुकूमत पर यह दूम्ह क्लोमीटर की परावर की रफ्तार से उसको चलाते हुए निकलते हैं सर में साफ बांदे हुए और दिखाते हुए कितने अरोगेंट हैं देश्रत पैदा करते हुए यह वही लोग है जो शराब भी पीते हैं ज्वाभी खेलते हैं जिस चाहिकी जत रूट लेते हैं लिंचि जत का महौल होता है तो वह पार्टियां जो घरना पर पदपती हैं हुकुमत हासिल करती हैं उनके लिए इसे शाहिए मिलती है उनको टाकत मिलता है इसलिए हमारा अगला फर्जिये है अगर हम हाथरस की और जम्मू की नड़कियों की पीडा का एहसास करते हैं तो हम ऐसे त करता क्ते होना चाहिए अगला मसला है अधिया का आप समझ ले कि अधिया का मसला थाक है हमारी जज्ज इसको समझ में नहीं आया जिस तरीके से 1922 में कांधी जी को ग्रफतार कर लिए गया और राजदुरों का मुगत्मा चला उन पर लेकिन चांस की बात थी कि कांधी जी क की बास सुनके वो जजज कहता है कि मुझे आपको 6 साल की सज़ा देनी हैं लेकिन अगर सरकार किसी वज़े से आपकी सज़ा कम कर सके तो मेरे से ज़ाद हो खुशी किसी को नहीं होगी उसमें तो थोड़ी सी आत्मजब भी उसकी लेकर हमारी जज़स को क्या हो गया कर जो अंदोलन इस हिंदोस्तान की तारीक इसके इतिहास में कलंक से बहरा है कि जिसने घ्रणा की आदी इतनी उछा दी कि इन्सान को इससरा कर दिया जुलाए को किसांसे जुला कर दिया जिरह मानि मुसल्मान किसां मान इंडू सिस्षे कर दिया मास्टर मुसलमान सिस्षे हिंदु या मास्टर हिंदु सिस्षे मुसलमान जिस अंदोलन ने घ्रना और गमंड की आँधे उठा दी वह हमारे ज़जिस को दिखा नहीं कैया लिए इनका कोई गसूर नहीं मैं क्या कुआ हूं इसमाबा सबाल पर यह हमारी शर्मिंदिगी की इंतहा है हमारे लिए कचहिये बंद कर देनी चाहिए और हमें ऐसी उम्मीद नहीं करनी चाहिए कि इनारे बैठे हैं जो जंता के खून पसीनी की कमाई पर संदा है वही सुरस्थ हमारी सरकार की है है यह सरकार घरणा प्यादा करती है इनकी पुलिष ने क्या किया दंगे कराती हैं दंगाईयों को शह देती हैं और उसके बाद जिन पर दंगई की माल पढ़ती है उन्हीं तो ग्रफ्तार कर लेती है कि आप साब यह आई आई साइसे तो नहीं है क्या कहूं मैं सवाल पर कल गादी की का जनम दिन है गादी नहीं यह चीज़ सिखाई कि आप खोल के सच को देखो लोगों की पीड़ा का हैसास करो और जितने बड़े-बड़े जुल्म होते हैं सरकार क पैट चाहिए पर या सरकार की उपेक्षा से या शरकार के इंवाल्डव्मेंट से होते हैं सरकार से लड़ू हुकुमत से कि हमारी किी प्रजान मंतरी आग्राहिमां stress लिघा नहीं मुदाइ नाम इह तरह चौड़ी पर बैठे हैं तो जबना कर चला है उस नजाम का यह खोट है प्रिशाशन की समय नहीं पर आती है प्रिशाशन को ठीक करें दुरुस्त करें और जब आप नहीं पने आक्रशक नारे लगाने वाले ना बने यह हम तभी कर पाएंगे जब हमारे अंदर किसी से जक्तिकन घरणा नहीं है यहां तक दंगाईयों स अरोज करें थे उनके चारित्रिक पतल पर मुझे दुख हुआ और यह अदेशा था कि यह जाकि किसी का कजल भी करेंगे उसका घब्राट भी हुई लेकिन फिर भी मैं मानता हूं कि वह उतना दोशी नहीं है उनको हम साथ ठीक कर सकते हो आदमेरी अपिरूनी से कि आपने अगर लोगों के ऊपर लाठियां बरसाई गोली चलाई किसी की जीव काटी किसी के पाउं काटे घर जलाया तो भी आप इसमें गर्वगां भाव ना करें अंदर जाक के देखें अभी आपमें सुधरनी की गुंजाइच बची है उन लोगों के कहें बहकावे में आप अप आत्मा को नमारें जिनको आपके इन एक्टिविटीज वजह से हुकुमत मिलती है कै इसलिए मेरा कहन यह से अपील करना चाहते हो सबससाथियों से और अपने हैश्वासियों से अपील करना चाहते हूं कि कि आप से कोई गलती हो गई है उसका पस्चा ताप करो अंदिर जाक के देखो मालिक आप में बहुत बड़ी ताकत देगा आप एक एक बच्चा हमारे बुलकर का भगत सिंग और गांदी है आप अपना कद क्यों नीचे करा रहे हो जिनके अपास कोई ताकत नहीं है उन पर अ कि उनको तो कुछ बिगड़ा नहीं हाला कि उनकी आत्मा मर गई लेकिन वह तो उनका खाम है लेकिन आप तो मिट्टे में मिल गए आपको क्या हासिल हुआ इसलिए मैं अपील करना चाहता हूं कि हम इसमकर अपनी आत्मा के सबसे नीचे ले पाइदान पर हैं आत्मा की ता आप लोगों से मेरा आप लोगों से निवेदन है कि हम गांधी को अगर याद करें तो गांधी की कुर्भानी पर याद करें गांधी की शिद्धत से जेल जाता था उसको याद करें गांधी ने किस तरीके से हिंदुस्तान की मिट्टी के मिट्टी में से शेर पैदा कर दि मेरे पिदाजी चोथी क्लास तक पढ़े थे गांदी के संपर्ख में आये तो आचांदी के लड़ाई में जेल जाने लग गए अहमद पहनवान भी कम पढ़े लिखे थे पहनवान तो हला कि मुत्याबिल सबसे बड़े पहनवान थे उन्होंना अखाडों में सक्तेगरी साबरडायक हो गई सथा बिल्कुल डिवाइजव और इंपिरियलिस्ति हो गई तोडने वाली और भौस्ट जमाने वाली हो गई मीडिया हमारे हां का बिल्कुल बेखबर हो गया सरकार की हमेहां मिराने वाला हो गया ऐसे सुरत में मालिक ने अपन में टाकत दी है आत्मा की ताकत हम उसको जिन्दा करें और अगर हम ऐसे करेंगे हम बेश की सेवा करेंगे और महनवजादी की सेवा करेंगे बहुत बहुत शुक्रिया